So finally guys Realme 2 Pro के लिए भी Dark Mode की अपडेट आ चुकी है और दोस्तो Realme 2 Pro के लिए हमने Dark Mode की अपडेट का काफी लंबे समय से इंतजार किया था और हमारा जो इंतजार है finally अफ फिनिश हो गया चलिए खर दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको fully update करके दिखाऊंगा अपने Realme 2 Pro को और दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको Realme 2 Pro को manually update करके दिखाऊंगा क्योंकि यहां OTA update का wait करने में काफी समय लगता है और जो OTA update होता है वो काफी दिनो बाद हमें receive होता है चलिए खर मैं इससे पहले है आपको दिखा दूँ कि Realme 2 Pro के अंदर हमें क्या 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 चेंजिस देखने को मिलेंगे तो जैसा कि दोस्तो अभी आप यहां ध्यान से देखें यहां आपको Android security page level November 2019 का देखने को मिलेगा Darkmoon और Realme laboratory बाकी जितने भी normal features होते हैं जो कि हमें Realme क सबी phones के अंदर देखने को मिल रहे हैं वो सारे के सारे हमें इसके अंदर भी देखने को मिलेंगे Realme 2 Pro के अंदर इस update को install करने के बाद तो दोस्तो इसके लिए सब सब पहले आपको करना क्या है Realme की official website पर आना है और website पर आने के बाद 2.72 GB की जो file है इसको download करना है खर मैं अपने Realme 2 Pro के अंदर अलेडी इस file को download कर चुका हूँ तो चलिए अब फटा फट जल्दी से हम पूरे step को देख लेते हैं कि हमें किस तरह से अपने phone को manually update करना है तो चलिए दोस्तो अब video को शुरू करते हैं तो जब आप इस file को अपने phone के अंदर download कर लो तो download करने के बाद simply आपको करने का है अपने the file manager मैं आने के बाद आपको phone storage के अंदर आना है और जो भी आपने file जहांदी डाउन लोड किई है आपको simply करना क्या है उसको copy या move करना है file manager के बाहर Sunny की सबसे बाहर वाले folder में जैसा कि आप यहां दियान से देखें 2.72 GB की जो file है मैंने इसको अलेड़ी download कर लिया है और मैंने file manager में सबसे बाहर की तरफ इसको copy या move कर दिया है अब next step में आपको simply करना क्या है अपने phone को एक वार switch off करना है और जब दोस्तों आपको phone completely switch off हो जाए तो simply आपको करना क्या है power button और volume down button दोनों को एक साथ press करना है और आपको थोड़ा सा wait करना है जब तक कि आपके phone के अंदर realme का logo नहीं आ जाता और जैसी दोस्तों realme का logo आ जाए तो आपको दोनों ही button को छोड़ देना है और आपको थोड़ा सा wait करना है जब तक कि हमारे सामने नई screen यानि कि new menu नहीं आ जाता और थोड़ी देर wait करने के बाद दोस्तों आपको कुछ इस तरह की screen show होगी अभी आपको करना क्या है यहां English language को select करना है और उसके बाद आपको कुछ इस तरह का interface देखने को मिलेगा जिसमें आपको सबसे पहला जो option है install from storage device इसको select करना है और जैसी दोस्तों आप इसको select करते हैं तो यहां आपको अपने lockie screen का जो password है उसे enter करना है और जैसी दोस्तों आप यहां lockie screen पासवर्ट वो enter करते हैं तो उसके बाद यहां आपको दो option देखने को मिलते हैं from phone storage और from SD card अब दोस्तों यहां आपको उस storage को select करना है जहां आपने file को save किया है चलिए खर मैंने phone storage के अंदर अपनी file को save किया है और जैसी दोस्तों आप ok पे click करते हैं तो जो आपका updating process है वो start हो जाएगा अभी आपको करना गया है थोड़ा सा wait करना है जब तक कि यह complete नहीं हो जाता So finally दोस्तों updating process successfully हो चुका है और यहां installation successful का एक message हमें show हो चुका है अभी आपको करना गया है next step में यहां आपको reboot का जो option है इस पर click करना है और इसे click करने के बाद आपको थोड़ा सा wait करना है जब तक कि आपको phone जो है completely on नहीं हो जाता तो चलिए हम अभी थोड़ा सा और wait कर लेते हैं So finally guys हमारा realme 2 pro successfully on हो चुका है और settings में आने के बाद यहां आपको आना है नीचे about phone के अंदर और चलिए हम देखते हैं कि यहां हमें security page level है अभी कौन सा देखने को मिलता है realme 2 pro के अंदर तो यहां हमें 5 November 2019 का security page level देखने को मिलता है realme 2 pro के अंदर चलिए खर next changes के बारे में बात करते हैं तो वह है dark mode का तो चलिए इसके लिए हम phone की settings में आते हैं और settings में आने के बाद यहां आपको realme lab के नाम से एक extra features देखने को मिलेगा तो simply आपको करना का है इस पर click करना है खर दोस्तों आप finally बात करते हैं यहाँ पर next changes के बारे में तो इसके अंदर आपको realme laboratory और बाकी यह इस तरह के जितने भी normal features होते हैं वो सारे के सारे आपको देखने को मिल जाते हैं जैसे कि app cloner support more third party application यहाँ इसका मतलब यह है सब्सक्राइब कीजिए my2 support चैनल को और bell icon को दवाइए latest technology वीडियो सबसे पहने दोगने को बना सकते हैं और उसके बाद दोस्तों आपको swipe left or right remove message prompt after receiving the message इस तरह के जो भी normal features हैं वो सारे के सारे आपको देखने को मिल जाते हैं जो कि realme के other devices के अंदर देखने को मिल रहे हैं जिसमें कि यहां सबसे बड़े अगर update की बात की जाए तो वो था dark moon और इसके बाद सबसे last का जो सबसे बड़ा update था realme 2 pro के लिए वो था realme 2 pro के अंदर इस features को mention नहीं क्या है और वो जो features है वो है hot spot को enable करने के बाद जो pop-up हमें show होता है खर चरीद मैं यहां एक बाद test करके देख लेता हूं कि यहां realme 2 pro के अंदर अगर हम hot spot को enable करते हैं तो enable करने के बाद अगर हमारे phone से कोई भी device को connect करता है तो connect करने के बाद हमें realme 2 pro के अंदर pop-up देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा जैसा कि दोस्तों आप यहां दियान से देखें मेरे पास यह realme 3 pro है और इसके अंदर इस तरह की जो problem सी pop-up की इसको solve कर दिया गया था चलिए अब मैं realme 2 pro पे एक बाद टेस्ट करके देख लेता हूँ so finally guys मैंने realme 2 pro से realme 3 pro को connect कर दिया है और जैसा कि आपने notification पैनल के अंदर देखें यहां पर जो मेरा realme 2 pro से connect है realme 3 pro और दोस्तों यह realme 2 pro के अंदर सबसे खास बात यह कि यहां आपको notification पैनल के अंदर किसी भी तरह का pop-up शो नहीं हो रहा है जबकि यहां पर mention नहीं किया गया था इस तरह की बात को तो दोस्तों इस तरह से अगर देखा जाए तो realme 2 pro के अंदर भी वो सभी features मिलते हैं जो कि realme के बाकी feature fonts के अंदर हमें देखने को मिलते हैं तो दोस्तों अगर आप इस update को करना चाते हैं तो simply आप यह सारे के सारे step follow कीजिए जो कि मैंने इस video के अंदर बताए हैं अगर आप wait करना चाते हैं तो आप OTA update का wait कर सकते हैं जिसका size काफी कम होगा लेकिन इसके लिए आपको थोड़ा सा wait करना होगा लेकिन अगर आप wait नहीं करना चाते हैं तो आप manually जैसा मैंने आपको बताए है इस video के अंदर अपने phone को update कर सकते हैं और अपने realme 2 pro के अंदर जो नएने features होते हैं इनका मज़ा ले सकते हैं तो दोस्तो खैर फिलाल इस video में सिर्फ इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको ये video पसंद आया होगा अगर आपको ये video पसंद आया है तो प्लीज आप इस video को like कीज़े शेयर कीज़े और साथी साथ channel को subscribe करना बिल्कूल ना भूलें तो चलिए फिलाल इस video को finish करते हैं और मिलते हैं ऐसी एक और मज़दार video के साथ